नमस्कार मद्धिप्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नुश्का से मद्धिप्रदेश में लगातार बढ़ते कोरोना संकर्मन को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की इस बैठक में जहां प्रदेश के अस्पतालों में बैड बढ़ाने के निर्देश जानी किये गए तो वही वैक्सीनेशन बढ़ाने के लिए जिलो नए टार्गिट दिये गए हैं बता दे कि बैठक में फैसला लिया गया है कि महराश्ट्र से सटे मध्यप्रदेश के जिलो पर खास नजर रखी जाएगी। महराश्ट्र से आने वाली बसों पर भी अब रोग को 15 अप्रेल तक के लिए बढ़ा दिया गया है। प्रदेश में कोरोना के बढ़ते ग्राफ पर लगाम लगाने के लिए मुखेमंत्री ने अफसरों को वैक्सिनेशन बढ़ाने के भी निर्देश जारी किये है। मंदिप्रदेश में अभी रोजाना लगबग साठे तीन लाख कोरोना वेक्सीन के डोज दिये जा रहे हैं मुख्य बंत्री ने जिलो को एक अप्रेल से वेक्सिनेशन का नया टारगिट दिया है जिसके बाद अब रोजाना चार लाग से अधिक कोरोना वेक्सीन के डोज लगाई जा सकेंगे भोपाल में आज से पैतालिस वर्ष से अधिक लोगों के वेक्सीनेशन का काम शुरू हो चुका है जिस पर ग्रह मंत्री नरोतम मिश्ट्वा ने कहा कि अब दवाई भी रखनी है और कड़ाई भी रखनी है आज लगभग 40,000 लोगों को वेक्सीन लगाने का प्रेयास किया जाएगा वही उन्होंने बंगाल चुनाव को लेकर कहा कि सभी लोग वहां अधिक से अधिक संख्या में मतदान करे और बीजेबी को भारी मतों से विजई बनाए वहां तो किसान कोई है नहीं, उद्योग पती है, उसी दरजे के बाकी है तो इसलिए किसान का दर्द वो क्या जाने, सौने का चमच मुँ में पैदा होने वाले लोग, जाके पाइना फटी मिमाई, वो का जाने पीर पर आई, अगर पीर जानते होते, तो दस दिन में दो लाख एकात का तो माफ किया होता राश्टियत जख से असत्य बुलवा दिया, जूट बुलवा दिया, खुद ने बल्लब बहुन पर दसकत करके कह दिया के माफ कर दिये सारे, दो दो चाच्चार हजार माफ करके सहरा बादने लगे, ये क्या किसान का दर्द जाने जो कभी योले पे खेत पे नहीं गए, प प्रदेश में कोरोना संक्रमण एक बार फिर पैर पसारने लगा है, रोजाना कोरोना मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, वही अब कोरोना की चपेट में मंतरी भी आने लगे है, आपको बता दे कि परिवहन मंतरी गोविंद सिंग कोरोना पॉजिटिव पाई ग में आए हैं, वो अपनी कोविट जाज जरूर करवाए. रहा लुपता था, मुझे में करवाण होती थी, बोसा मुझे कहीं लखरार लख रहा है, फिर भी कोरोना पॉजिटिव आया है, ने अपसे निविदा में किसा तक रहे हैं, उमास जरूर लगा है. देश में पिछले साल कोरोना वाइरस ने दस तक दी तो देश भर के स्कूल बंद कर दिये गए लोग घरों में कैद होने पर मजबूर हो गए वहीं बच्चों की पढ़ाई प्रभावित ना हो इसलिए ओनलाइन कक्षाई शुरू की गई लेकिन इससे ग्रामीट शेत्र में रहने वाले बच्चों की समस्या और बढ़ गई त्योंकि उनके पास ओनलाइन कक्षाऊं के जरिये पढ़ाई करने के लिए मुबाईल और नेटवर्क की सुविधा नहीं थी पर मद्यप्रदेश के सागर जिले में ऐसे ही बच्चों की पढ़ाई प्रभावित ना हो इसलिए एक सरकारी स्कूल के सिक्षक ने चलती फिरती लाइब्रेडी बना थी बता दे कि कोरोना वाइरस के प्रसार को रोकने के लिए लगाए गए लोक्टाउन और बाद में संक्रमण के डर्द के चलते बंद रहे स्कूलों के चलते मद्यप्रदेश के सागर जिले के विभन गाओं में बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही थी इसे देखते हुए सागर के एक सरकारी स्कूल के सक्षक सी एच शिर्वास्तों ने अपने स्कूटर पर ही चलती फिरती लाइब्रेरी बना थी बता दे कि इस लाइब्रेरी में बच्चों के कोर्स सम्मंदित सभी किताबे होने के साथ ही अन्य जरूरी किताबी में बौजुद है वही शिर्वास्तों ने बताया कि यहाँ जादतर छात्र गरीब परिवारों से ताल्लुक रखते हैं और ओलाइन कक्षा उन तक नहीं पहुच पा रही है कोविद के कारण स्कूल बंद चल रहे थे ऐसे में उनकी पढ़ाई प्रभावित ना हो यही सोच कर यह पुस्तकाले बनाया क्या है अब इस पुस्तकाले से किताबे लेकर गाओं के सिक्षक बच्चों को पढ़ा रहे हैं वही शिर्वास्तव की सराहनिय सोच की जम कर सराहना हो रही है चितरंगी के बगदरा कला जंगल में भीशड आग लग गई पंद्रा घंटे की मशक्कत के बार भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका बता दे कि आग तेजी से सैक्डो एकर जंगल में फैल चुकी है वनमला के अलावा फायर ब्रिगेट की टीम आग बुझाने में लगी हुई है आग की धदक्ती लप्ते पूरे जंगल को धीरे धीरे अपने आगोश में ले रही है वहीं बंगदरा कला जंगल में लगी इस भीशर आग की चपेट में बड़ी संख्या में वन्य प्राडियों के आने की भी संभावनब लगाई जा रही है वहीं मौके पर फॉरेस्ट वमले के साथ SDM चितरंगी नीले शर्मा भी मौजूद है वहीं आधा दरजन बस्तियों तक आग फैली की आशंका व्यक्त की गई है चानकारी के मुताबिक बदकुर, चिकनी, गौर हवा, नौधी हवा, पीपरवा सहित बस्तियों की ओर आग पहुचने की आशंका है जिससे इलाकों में देह्शत बनी हुई है आग की चपेट में सागोन, सरई और बास के पेड़ भी आ चुके है इस आगज़नी से करोणों का नुकसान का नुमान लगाया जा रहा है वहीं आग की चपेट में आने से कई वन निप्राणियों के जलनी की भी आशंका जताई गई है रतलाम के सेलाना फोर लेन पर धाबे पर काम करने वाले करमचारी को अग्यात नकाब पोश्च बदमाशों ने गोली मारती और मौके से फरार हो गए गनीमत रही कि गोली करमचारी के गाल को छूकर डिकल गई वहीं गायल करमचारी को जिला अस्पताल रेफर किया गया है वहीं पूरी घटना सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है बताय जा रहा है कि आमबा दिवासी राकेश सेलाना में मदुवन धावे पर काम करता था शाम करीब आट बजे अग्यात तीन नकाब पोशों ने उसको गोली मारती फिलाल सेलाना पुलिस इस मामले में अग्यात बदमाशों की तलाश में जुटी हुई है राजगर में रिष्टों को समसार करने वाला मामला सामने आया चहां एक पिता ने अपने ही बेटे का कतल कर दिया बता दे कि आरोपी ने अपनी दूसरी पत्नी को खुश रखने के लिए अपनी पहली पत्नी के नाबालिक लड़के की हत्या कर दी वहे पुलेस ने हत्या का खुलासा करके तीन आरोपियों को गिरफतार कर लिया पुलेस ने बताया कि ग्राम कोडिया खेडी में एक व्यक्ति ने एक नाबालिक की हत्या कर शव को जला दिया था जसके बाद कारेवाही करते हुए पलिस ने आरोपियों को किरफतार कर लिया है कि अगर इससे जो पुत था अलुण वो पिता के साथी रहता था और उस समय बाद इसने दूसरी शाधी कर ली इसका विसायों से मुंता ही नम है इसके दो बच्चे हुए वह दूसरी बति ती उसको शादी के बाद जब इसके दूबच्च्य हो गए तो पहला पहली बत्नी का पति इसको कहीं नहीं घंटने लगा अपने बच्चों का कंप्प्रीटर गड़ने लगा तो अपने पती इसे परवस्चिंग से यगड़ा करने लगी कि या तो इस घर में मैं रहूंगी या यह बच्चा रहेगा वो कि परिशान रहने लगा पती 28 तारीक को जब दिमाग में कुछ ये बीवस गठना का प्लान बनाया उसने और जब सब लोग भोली कि दिन होली का दहन में बैस थे इसने अपने बच्चे को अरुण को गलादबाकर खेप ले जाकर गलादबाकर मार डादा अपने एक साथी जी दिन के साथ मिलके अगली दिन आनन खानन में बच्चे का दार संस्कार रखी जब ये उसकी बात से उसकी माँ को जानकरी हुई तो माँ ने आगे इंदोर नगर निगम के जरिये बढ़ाए गए कर का लगातार विरोध किया जा रहा है वही कर बढ़ाने के विरोध में आप पार्टी कारिकरताओं ने नगर निगम मुख्याले पर प्रदर्शन किया वही आप पार्टी कारिकरताओं ने थाली चम्मच बजा कर नगर निगम के उक्त निर्णे के खिलाफ जम कर नारे बाजी की वही कारिकरताओं ने मांग करते हुए कहा कि नगर निगम को जल्द ही अपना निर्णय वापस लेना चाहिए गुना जिले के नगर परिशद चाचोड़ा बीना गंच इन दिनों प्रधान मंत्री आवास योजना को अवैद कमाई का धंदा बनाये हुए है बता दे कि नगर में प्रधान मंत्री आवास के पात्र व्यक्तियों ने नगर परिशद CMO वकरमचारियों पर घर के लिए 20 हजार रुपे मांगने का सीधा आरोप लगाया है कई करीब लोगों का कहना है कि घर के लिए दो वर्ष से नगर परिशद के चक्कर काट रहे हैं वही धार पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई है बतादे कि पुलिस ने हत्या मामले पर ततकाल कारेवाही करते हुए आरोपियों को धर दबोचा है बतादे कि तीन दिन पूर्व कुक्षी शेत्र के पास प्रेम सिंग जमरा नाम के युवक का शव मिला था वही शव मिलने से पूरे शेत्र में संसनी फैल गई थी वही घटा की सूशना मिलते ही पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए हत्या का खुलासा किया पुलिस ने बताया कि मृतक लोडी पावर ग्रिज पर काम करता था मृतक प्रेम सिंग के पावर ग्रिज को लेकर साथ में ही काम करने वाले अर्विंद से विवाद हो गया जिसके बाद अरविंद ने अपने एक अन्य मित्र के साथ मिलकर प्रेम सिंग के सर पर वार करके उसकी हत्या कर दी वही हत्या को सड़क दुरगटना का रूप देने के लिए आरोपियों ने प्रेम सिंग के शब को सड़क पर फेक दिया था तो जाजते दुरह नहीं गयात हुआ कि मेरा भाई क्रेम सिंगी उसकी लाश है जो कि ग्रेट पर काम करता था तो वसी बिंदू पर आगे बढ़ती हुए जब पुलिस ने इंविस्केशन किया तो यह जानकारी आई कि जो अपना अरविंद है वह भी महां पर काम करता था अरविंद मिलाला और इसने अपने साथ ही लोकेश मांचर के साथ मिलके इसकी हत्या किये हत्याकार यह था कि यह धार की बेचियों ने आज देश का मान बढ़ा दिया है मांचर के स्वेव सहायता समू के जरिये बनाई गई धरा प्रिंट की साड़ी इटली की वॉक डिजिटल एडिशन फैशन मैगजीन के कवर पर च्छापी गई है बता दे कि मैगजीन कवर पर प्रिंट की गई दीदी का फोचो रानी रूपमती महल मांडू में खीचा गया है आपको बता दे कि धार जिले के बाग प्रिंट के बाद अब धरा प्रिंट आकरशड का केंद्र बन रही है यह साड़िया समू की महिलाओ ने ही तैयार की है इसमें महेश्वरी चंदेडी और कॉटन का लोग किया जा रहा है वहीं धार कलेक्टर आलोक कुमार संग वा एडियम सलोनी सिदाना ने बताया कि मांडू में आजीवी का मिशन का कार्याले है जहां पिछले एक महिने से सूली बैडी पनाला महंदी खेडी और मांडू की दीदिया द्वारा अपने हातों से साड़ी परदे वद्वध़पटे तयार किये चा रहे हैं वहीं कुछ दिन पहले मांडू के महलों में दिल्ली की एक फोटाग्रफर ने हस्त कलाक से बनने वाली साड़ी कुरते वद्वध़पटे को पहना कर इनी महलाओं का फोटो शूट किया था इसमें से सीता दीदि को भी धर भोपाल के जेपी हॉस्पिटल में फिर एक बड़ी लापरवाही देखने को बिली जहां हॉस्पिटल स्टाफ ने कोविट संक्रमित मरीस की डेट बॉड़ी को परिजनों को सौब दिया महें पुलिस के हस्टक शेप के बाद निजी वाहन से हॉस्पिटल स्टाफ ने कोविट संक्रमित की डेट बॉड़ी को वापस उतारा बतारे कि इससे पहले भी ऐसे मामले सामने आ चुके हैं प्रदेश में जहां एक और कोरोना विक्राल रूप ले रहा है वही इस तरह के मामले सामने आने के बाद स्वास्तव विभाग पर तमाम तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं कि लाक्टर सूते हैं सब्सक्राइब कर दो वजे रात में आस्टा हुगा दो वजे खतम हो गया तीन बजे आस्टा हुगा अब लाइब देख लेते वाइच्छाण तो यह थे नहीं होते हैं तो चिल्ला रहा है जम जम के दक्तरों को जाके देखना चाहिए थी क्या प्राबलम में मरीश को क्या दिक्कत हो रही है औक्सीगन निकाल के फिंदियां तो फुल लबहा दूब नहीं देखा वाली हो रह और मद्रदेश की खबरों में फिलाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी नमस्कार